नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर चलते चलते चैनल में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे दही के बारे में। दही स्वास्थ्य के लिए जितनी लाभदायक है उतनी ही खतरनाक भी हो सकती है अगर इसका सेवन हम गलत समय पर करते हैं। तो आज इस वीडियो में हम आपको दही के बारे में ही बताएंगे कि दही किस समय खाने से क्या फ़ायदे होंगे और किस समय खाने से क्या-क्या नुकसान हो सकता है। दही का खाने का सही समय दोपहर के दो से तीन बजे तक होता है। तब तक आप दही खा सकते हैं। उसके बाद दही का सेवन करोगे तो वो नुकसानदायक होता चला जाएगा। पाँच बजे छः बजे नुकसानदायक है, आठ नौ बजे और ज़्यादा नुकसानदायक है और दस बजे और ज़्यादा नुकसानदायक है। तो इस तरह रात में जब आप टाइम बढ़ाते जाते हैं दोपहर के बाद तो दही का नुकसान बढ़ता चला जाता है। तो इसलिए हमेशा अवॉइड करें, रात में दही को ना खाएं। अगर आप दिन में दही को खाते हो तो यह आपको बहुत सी बीमारियों से बचाएगा। पेट की गैस, एसिडिटी, अपच, भूख न लगना, पेट के कीड़े, इसके साथ साथ और भी इनसे संबंधित बहुत सी बीमारियों को आपके शरीर से दूर रखेगा अगर आप सुबह और दोपहर के भोजन में दही का प्रयोग करते हो तो। अब बात कर लेते हैं कि अगर आप नाइट में दही का इस्तेमाल करते हो तो कौन-कौन सी आपको बीमारियां हो सकती हैं। नाइट में दही खाना कफ कारक होता है, फेफड़ों में संक्रमण हो सकता है, खांसी, सर्दी, जुकाम हो सकता है। आपके परिवार में बच्चे शाम को अगर दही या छाछ का प्रयोग करेंगे तो उनको जल्दी जल्दी खांसी जुकाम होने की प्रक्रिया बनी रहेगी। अगर ऐसा चल रहा है तो तुरंत इसको अवॉइड कर दें, इसको बंद करवा दें। अब बात कर लेते हैं कि हमें दही क्यों खानी चाहिए। दही में मौजूद calcium, phosphorus, lactic acid, vitamins, proteins, ये सभी तत्व दही में मौजूद होते हैं जो hamare shareer की ज़रूरतों को पूरा करते हैं। विशेषज्ञ ये मानते हैं कि अगर हम 250 से 300 ग्राम दही अगर सुबह-सुबह खा लेते हैं तो hamare shareer की जितनी प्रोटीन्स को रिक्वायरमेंट होती है वो ऑलमोस्ट 40 टू 45% कवर हो जाती है। दही के और भी कुछ चमत्कारिक प्रयोग हैं। अगर किसी को कब्ज है, तो सुबह खाली पेट दही खाएं। अगर दस्त लगे हैं तो केला मिलाकर दही में आप सेवन करें, आपको लाभ मिलेगा। अगर बवासीर है तो दही में जीरा मिलाकर खाएं तो आपको फ़ायदा मिलेगा। अगर पेट में कीड़े हैं तो दही में अजवाइन मिलाकर खा लें और एक घंटे तक कुछ ना खाएं, पेट के कीड़े मर जाएंगे। अगर किसी को नींद नहीं आती है तो सिर्फ तीन दिन लगातार दोपहर के भोजन में एक कटोरी भर के दही खाएं, नींद प्रॉपर आनी शुरू हो जाएगी। इतना चमत्कारिक फ़ायदे हैं दही के। अब छोटा सा एक बार ये भी बात कर लेते हैं कि किस किस व्यक्ति को दही नहीं खानी चाहिए। अगर आपको बुखार है तो आप दही ना खाएं। खट्टा दही तो बिल्कुल भी ना खाएं, चाहे आप स्वस्थ हैं या बीमार हैं। जिस व्यक्ति को दमा है दही ना खाएं। शरीर में, छाती में, फेफड़ों में बलगम है या चेस्ट में कोई इन्फेक्शन है तो दही का सेवन ना करें। दही को कभी भी गर्म ना करें, इसकी तासीर खराब हो जाती है, फ़ायदा कुछ नहीं मिलेगा आपको। तो दोस्तों, ये बातों का आपने दही का सेवन करते हुए ध्यान रखना है, जिससे आप दही का पूरा पूरा फ़ायदा उठा सकते हैं। और इन बातों का अगर ध्यान रखोगे तो गलत समय पर दही को खाने से आप बच भी जाएंगे और अपने शरीर की रक्षा भी करेंगे। उम्मीद है दोस्तों ये छोटी सी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, जिसमें दही के बारे में हमने आपको बताया किस समय खाएं, क्या खाएं, कब खाएं और क्यों ना खाएं। आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें और चलते चलते चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें, ताकि भविष्य में आपको और भी अच्छी अच्छी जानकारियाँ मिलती रहें। धन्यवाद।